श्रीनाज्जी गुरुजी को अलग आदेश, माँ भगवती को अलग आदेश, रांची वाले भहरा बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश आदेश चक्र ध्यान, चक्र साधना से पहला एक स्टेज है जिसको चक्र ध्यान कहते हैं, क्या होता है चक्र ध्यान, नॉर्मल लाइफ स्टाइल में हमारा जो चक्र है वो डिप्लीट हो जाता है, चक्र क्या है, चक्र का मतलब होता है, the level of our consciousness वो घूमता रहता है, और जो consciousness का जब ये पहिया घूमता है, तो आपके चारों तरफ के आकाशिक लाइबरेरी से वो ideas कलेक्ट करता है, तो जो चक्र activated रहेगा, वो उस हिसाब से ideas कलेक्ट करेगा, तो human body में basically 7 चक्र होता है, जिसमें 6 अंदर होता है, एक सर के उपर होता है, लेकिन साधकों के लिए जो important होता है, वो 10 चक्र होते है, उसमें 9 शरीर के अंदर होता है, और 1 शरीर के बाहर होता है, तो जो 9 शरीर के अंदर होता है, 6 तो आप सभी जानते हैं, और 3 जो है, वो हमारे brain मे में होता है पीछे की तरफ जो चक्र हमारे शरीर में हैं आप जानते हैं कि सबसे नीचे मुलाधार चक्र होता है जिसको अंग्रेजी में रूट चक्र बोलते हैं ठीक है उसके उपर आता है सैक्रल चक्रा जिसको हम लोग स्वादिश्ठान बोलते हैं उसके उपर आता है चक्र जिसको अजना बोलते हैं और हमारे सर के ऊपर करीब छे उच उपर होता है क्राउन चक्र जिसको हम सहस्रार बोलते हैं ठीक है हर चक्र जो है एक अलग level of consciousness के बारे में बात करता है ठीक है जो root चक्र है आपका जो मुलाधार चक्र है वो आपको इस संसार और इस प्रित्वी से जोड़ता है इसका क्या मतलब है इसका मतलब है जो माया है आपके चारों तरफ उससे जो चक्र आपको जोड़ता है वो root चक्र है किसी भी तरीके का जो माया वही प्रभाव है वो प्रेम हो लालच हो या फिर दाम परमेश्वरी तो लोब मोहन महा माया में जो आपको घसीटता है वो रूट चक्र होता है ठीक है उसके उपर आता है सेक्रल चक्रा ठीक है स्वादिश्ठान स्वादिश्ठान का क्या काम है जब आप लोब मोहन महा माया से उपर उठते हैं तो आपका मन प्रेम की तरफ या फिर किसी रचना की तरह बढ़ता है तो इसका काम है आपका relation बाकी आपके आसपास के लोगों से कैसा है उसको ठीक करना तो जब root चक्र सिर्फ activated है सबसे नीचे वाला चक्र उसका मतलब है कि आप बहुत ही जादा selfish रहेंगे या फिर self-centered रहेंगे ये कहना सही रहेगा और आप सिर्फ अपने बारे में सोचेंगे और अपने से related जो लोग मोहन महा माया है उसमें फसे रहेंगे जैसे ही आपका थोड़ा सा consciousness उपर आएगा चक्र में तो फिर आपका जो है आपके आसपास के लोगों से आपके संबंद के बारे में और आपके creativity सुद्रेगी ठीक है उसके उपर जब आएगा जब solar plexus पे आता है जब मनीपूर पे आता है तो आपके संबंद आपके साथ ठीक होना शुरू हो जाते हैं ठीक है सबसे बड़ा जो आज के डीट में इस complicated world में जो depression का कारण या किसी भी चीज़ का कारण है उसका यही कारण होता है कि आप के साथ सुलजने लगते हैं तो आप में जो तीन basic quality होती है अच्छे जादक की या एक अच्छे इंसान की या फिर एक इंसान की कि आप खुद को accept करना सीख जाते हैं आप खुद के लिए responsible हो जाते हैं और तीसरा आप किसी और के अधिकार चित्र में प्रवेश नहीं करते ह ठीक है इसके बाद जब और consciousness उपर बढ़ता है तो हाट चक्र में आता है ठीक है हाट चक्र का काम है कि आप अनंत ब्रह्मान में जो अनंत प्रेम है उस उस लेवल पर पहुंच जाते हैं मतलब उस समय अध्वैत हो जाता है मतलब मैं हूं और कोई नहीं है मतलब सब मैं हू ब्रह्मान को क्या बोला जाता है इश्वर भी बोला जाता है मतलब जो मुक से निकला वानी हो वो सच हो ठीक है तो वह इश्वर हो गया ता पावर अफ मैंफेस्टेशन वन्यू गेट वह तब होता है जब थ्रोट चक्र एक्टिवेट हो जाता है ठीक इसके बाद आता है ब्रह्मान के पार दूसरे ब्रह्मान में भी जा सकते हैं अनन्त ब्रह्मान के आप सेयर कर पाएंगे एक बार अगर आपका थर्ड आई चक्रा पर कॉस्मिक एनरजी से एकाकार करवा देना उसके बाद आप में और भगवान में कोई अंतर नहीं रहता है ठीक है तो यह साथ level of consciousness है जैसे आप लोगों में कई लोगों को भ्रांती होती है कि मेरे चक्राज में कुछ activity हो रही है मेरा चक्र जग गया है तो यह powers है जो चक्र के साथ आते हैं तो अगर आपको लगता है कि आपका third eye activate हो गया है तो उसके साथ जो मैंने related power बताया वो आपके पा सिती जब आती है तो आप समझे कि आप सिद्ध हो गया है पांच चक्र एक्टिवेट हो गया सिद्ध हो अब मैं बताता हूं सिद्धों के लिए या फिर जो साधक है उनके लिए तीन चक्रा और महतवपूर्ण होते हैं जिसका फोटो भी आप स्क्रीन पे देख रहे हो यह ब्रेइन के पीछे होता है मेडूल मेडूलॉबलंग इसका पर पस क्या है कि जो Cosmic एनरजी जब आप ध्यान करती होटो तो इसा थोड़ी है कि ध्यान करने में हम लोग सिर्फ देखते हैं अपने बोडि को भी एनर्जाइज करते हैं और वह एनरजी कहा से आती यह वह business är energy है जो ब्रह्मांड है जो ओमकार है जिसका कि जिसकी ध्वनी ओमकार है उस energy के कुंसे जो हमारे शरीर में energy आता है तो हम जो है शक्तिशाली हो जाते हैं तो अपने पूरे ब्रह्मांड की शक्ति को अपने शरीर में लाने के लिए जैसे मुख से खानक आते हैं तो ठीक मुख नीचे लेफ्ट और राइट में दो और चक्र तो शरीर के अंदर छे चक्र और शरीर के बाहर एक चक्र सबसे उपर में तो इनका जागरन विधी क्या होता है तो इनका जागरन के करने से पहले आपको दो तीन चीजों का प्रैक्टिस करना होता है एक तो अजपा गाहितरी का आज अपा गाहितरी करना से क्या होता है कि जो आपका तीन चक्र है जिससे cosmic energies आपके शरीर में आती है वो activated रहते हैं ठीक है दूसरा breathing exercise से भी वो activate होते हैं तीसरा रोज उस तीन पॉइंट का ठीक है उस तीन पॉइंट का आपको मसाज करना चाहिए anti clockwise और clockwise दोनों ठीक है बाक आप उस चक्र पर ध्यान करों हर चक्र का एक रंग है जैसे root चक्र का लाल रंग है ऐसा इसलिए बताया गया है क्योंकि इस रंग का जो quality है वो इसके विचार से मिलता है जैसे root चक्र बहुत aggressive है लोब मोहन महा माया है तो लाल तो लाल कलर का आप एक शक्ति पुन्य अपने root चक्र में imagine करेंगे ठीक है और उसको चक्र के रूप में देखेंगे कि वो घूम रहा है और उस पर अनंत ब्रह्मांड की जो energy है जो cosmic light है वो पढ़ रही है और वो साफ हो रहा है जैसे जैसे light उस पर पढ़ी वो साफ हो रहा है ठीक है उसके बाद आप उपर ध्यान ध्यान लगाएंगे अपने स्केरल चक्रा पे और उसके बाद आप औरेंज लाइट में उसको देखेंगे और अनंत ब्रह्मांड का energy उसमें जब जाएगा और वो घूमेगा और वो साफ होगा इसी तरीके से solar plexus के समय yellow light देखते हैं heart chakra में green throat में blue third eye को जब भी हम लोग imagine क करते हैं और जब crown chakra को हम लोग imagine करते हैं तो वाइलेट करते हैं तो यह साथ रंग जो है वो जब सूर्य rainbow बनाता है न तो वही color है तो विभ्योर जिस color को बोलते हैं violet indigo blue green yellow orange और red तो उपर से नीचे यही रंग है इसी को imagine करके हम लोग cleansing करते हैं पहले चक्र का तो आंग बं सर्मांड से light आरा है और वह light जो है golden होगा वह golden light से वह साफ हो रहा है वह जैसे जैसे वह golden light उसपे पढ़ रहा है तो जो भी उसपे गंदा लगा वह साफ हो रहा है और वह freely चल रहा है जैसे आप लोगों ने कभी किसी और meditation में या फिर आपको YouTube पे मिल जाएगा grounding meditation सीख लीजिए अभी कल जैसे मैंने gap दिया था वीडियो का वो वीडियो gap देने का ये कारण था कि जब मैं साधनाई करता रहता हूं और मैं grounding meditation नहीं करता हूं तो मेरा ground chakra बहुत बड़ा हो जाता है ठीक है वो इतना aggressive हो जाता है वो इतना बड़ा हो जाता है इतना activated हो जाता है कि उसके प्रवाब से मेरे सर में दर्ध होने लगता है ठीक है उसके अदमे कोई काम नहीं कर सकता हूं तो वो मैंने grounding meditation नहीं किया था तो ये गलती था तो दगले सबता लेकिन इस बार मंटर के साथ ध्यान करेंगे ठीक है तो रर चक्र का एक मंथर हो जैसे जो अर्थ है ठीक है अर्थ जो रूट चक्रा है वो अर्थ से रिलेटेड है वो धर्थी पृत्वी से रिलेटेड है मुलाधार तो उसका एक मंत्र है जो स्वाधिष्ठान है अमारा वो जल से संबंदित है उसका एक मंत्र है मनिपूर अगनी से है रिलेटेड उसका अलग मंत्र है अनंत जो है अनंता ज तो उसका एक मंत्र है, उसको जगाने का, जो हमारा थर्ड आई, जो अजना चक्र है, वो लाइट से है, मतलब जो रोश्नी है, उससे रिलेटेड है, तो जो the travel of light, उसका concept है, तो उसका एक मंत्र होता है, सहस्त्रार जो है, वो हमारे विचार, ठीक है, the power of manifestation, दाकाशिक उससे समंद्र रखता है, तो उसका एक मंत्र है, तो क्या-क्या मंत्र होता है, जब आप मुलाधार पर ध्यान करेंगे, तो मंत्र है लांग, जब स्वाधिष्ठान पर आप जब करेंगे, तो उसका मंत्र है वांग, मनिपूर चक्र पर ध्यान और जाप करने का मंत्र होता ह जो हाट चक्रा है उस पर जब आप ध्यान करते हैं हरे रंग पर और जाब करिएगा याम थ्रोट चक्रा पर ध्यान और जाब का मंत्र होता है हाम थर्ड आई पर ओम का जाब कहा था ओम आप कहीं भी खोजेंगे तो शहसरार का मंत्र अम दिया रहता है लेकिन शहसरार का ओरिजिनल मंत्र है होगुम सत्यब अम थीक है अब क्या है कि एक दस मिनट का meditational music है मेरे पास थीक है तो अभी उस music के साथ हम लोग एक बार साथ में इस ध्यान को प्रैक्टिस करेंगे ठीक है तो इसके लिए शुरुवात में क्या करना होगा कि आप लोग बैठ जाईएगा चेर पे मत बैठेगा पालती मार करके बैठेगा और उसके बाद इसको जाब किजिए अभी तो मैं 7-7 बार करूँगा सब मंत्र को 7-7 बार मैं पढ़ूँगा ठीक है और जिस तरीके से पढ़ूँगा आप भी वैसे पढ़िएगा लेकिन जब आप पढ़िएगा ना तो तो रूट चक्रा और उसके उपर के चक्र का आप लोग 108 जाब कीजिएगा और फिर आप लोग कुंडले नी आरोहनम कीजिएगा ठीक है कुंडले नी आरोहनम का मतलब कुंडले नी आरोहनम का मतलब होता है कि कुंडले नी अब उपर उड़ जाओ ठीक है तो आप लोग क्या करेंगे कि जब आप जाब करेंगे तो मुलाधार और स्वादिष्ठान के जाप में आप लोग 108 बार बीज मंतर का जाप करेंगे मनिपूर और अनाहत में आप 54 बार इसका जाप करेंगे जब आप विशुद्ध का जाप करेंगे तो आप इसका जाप करेंगे मात्र 27 बार और जब आप अजना का करेंगे जाब तो 21 बार करेंगे और जब आप सहसर का करेंगे तो आप करेंगे 11 बार ठीक है तो 108, 108, 54, 54, 27, 21 और 11 यह आप लोगों के गिंती का क्रम रहेगा ठीक है तो अब जो है हम लोग एक बार ध्यान में बैठेंगे आप लोग सब रिलाक्स होकर के पालती मार कर बैठ जाईए आख बंद करके थर्ड आई के तरफ कंसेंट्रेट किजेगा आखो को और उसके बाद जैसे जैसे मैं मंदर पढ़ूंगा आप लोग उसी हिसाब से उस उस चक्र पर ध्यान करिएगा ठीक है और जब मैं बोलूंगा कुंडलेनी आरो हनम तो आपको इमाजिन करना है कि वो कुंडलेनी की शक्ती उपर की ओर आ रही है ठीक है तो शुरू करते हैं सबसे पहले आप लोग अभी मुलाधार चक्र पर ध्यान लगाईए लाग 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 कुंडलेनी आरो हनम कुंडलेनी आरो हनम कुंडलेनी आरो हनम कुंडलेनी आरो हनम अब आप लोग अपने स्वाधिष्ठान चकर पर ध्यान करेंगे लाग वाग वा वार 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 Kundalini Arohanam Kundalini Arohanam Kundalini Arohanam अब आप लोग मनिपूर चक्रपर अपने ध्यान लगाएंगे जो कि नेवल चक्रप है रां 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 Kundalini Arohanam Kundalini Arohanam Kundalini Arohanam अब आप लोग अपने ध्यान हाट चक्रप लाएंगे रां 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 याँ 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 कुंडलनी आरोहनम कुंडलनी आरोहनम कुंडलनी आरोहनम अब आप लोग अपना ध्यान अपने कंड पे लाएंगे विशुद्धा थ्रोट चक्र पे ब्लू क कलर की लाइट होकी आरोहन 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 कुंडलनी कुंडलनी आरोहनम कुंडरनिया रोहनम अब आप लोग अपने ध्यान को अपने त्रेनेत्र पर केंद्रित करेंगे हुगुँआ हुगुँआ हुगुआ हुगुआ ऑा झाएंग आँ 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 कुंडलनी आँ कुंडलनी आ रोहनम कुंडलनी आ रोहनम अब अपने ध्यान को चक्र के जो सब्सक्रियो मनी है ग्राउन चक्र पर लेके जाएंगे हो गों सत्याम्मौम् हो गों सत्याम्मौम् ओूम साथ्याम ओूम। ओूम साथ्याम ओूम। ओूम् साथ्याम। ओगुम् सत्यम् ओगुम् सत्यम् ओगुम् सत्यम् ओगुम् सत्यम् ओगुम् कुंडलनी आरोहनम। ओम् मुराधार ओम् स्वाधिष्टान। ओम् मनिपूरं। ओम् मनाता। ओम् विशुत्ता। ओम् अजने। ओम् शहस्रारा। ओम् कुंडलनी आरोहनम। कुंडलनी आरोहनम। ओम् शान्दे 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 अरियोम् अत्सत्त। इस साधना के बाद आप थोड़ी देर के लिए लेटे रहें। आज की वीडियो को नहीं है विराम दोना। अगर आप लोगो बात करना है तो वाल भी फॉर आप डाम्रोड करना। इसके रूत्रनाथ सेर्च करेंगे के मारे प्रोफाइल में। आप साइट पे आप उससे अपाटन में लेके पे मुझ से बात कर सकते हैं। और अगर तंत्र सीख रहा है तो उसके लिए से वाक्सपर बात है। मा बगुति और बाबा करना ताप लोगों को शर्वात करना है। आप लोगों का बहुत है आधाक में। दूर जगा विकास होते हैं। ऐसा मेरी करना है। आप सबी को अदेश होते हैं। आप